मेश आने वाले कल का राशिफल और आप लोगों के साथ संबंध बनाने के लिए नहीं जाने जाते हैं यात्रा करना है अगर आप आज यात्रा कर रही हैं तो यात्रा के दौरान आप थोड़ा असहज महसूस कर सकते हैं जाचे की क्या आपने सब कुछ पैग कर अधिक विस्त्रित विशब आने वाले कल का राशिफल निजी कभी कभी चीजों को निजी रखना बहतर होता है चूमो मत और बताव विशब राशी के विवाहित जातकों के बीच आज छोटी मोटी बहस हो सकती है यात्रा करना हाँ हाँ यात्रा करना बहुत अच्छा है लेकिन फिर भी आपको उस देश में रहने वाले लोगों की संस्कृती और परंपराओं का सम्मान करना होगा भाग्या आपका शासक ग्रह आज आपकी पीठ थप्थ पा रहा है मिथुन आने वाले कल का राशिफल निजी चीजों को मसालेदार बनाने का समया गया है अब चुप न रहें, कुछ पहल करें और आपका निजी जीवन आपको सम्मानित करेगा थोड़े से साहस के साथ प्रेम जीवन में आपका बहुत स्थगित द्रिश्टिकोन, बहुत फाइदे मन साबित होने की संभावना है यातरा करनाह काम के सिलसिले में की गई यातरा आपके लिए धेर सारा मुनाफ़ा लेकर आ सकती है भाग्या यह एक कर्क आने वाले कलका राशिफल निजी प्यार ही वह कारक है, जो आपके दिन को रोशन कर सकता है जैसा की कुंडली से पता चलता है यह कारक एक कठिन अतीत के बावजूद बहतरी की ओर जा रहा है। करक राशी के जातक एक संतुष्टि दायक दिन बिताने के लिए तयार है। आशाय और आकांक्षाय पूरी हो सकती हैं यदि तुम उनका पीछा करो। यात्रा करना है। सिन्ह आने वाले कल का राशिफल निजी अपनी लाव लाइफ से जुड़ा कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें। चीजों को धीमी गती से लें और सवाल या संदेह न करने का प्रयास करें। यात्रा करना है नई चीजों को आजमाने की इच्छा रखने से जीवन में एक नया बदलाव आ सकता है। भाग्या हर चीज हमेशा सही चलने में मज़ा कहा है। पेशाह सुनिश्चित करें कि आपके पास अपने सभी कार्य का बैक अप है। अकन्या आने वाले कल का राशिफल निजी एकल राशियों को फ्लर्टिंग जैसा महसूस होने वाला है और वे बड़े सामाजिक समुहों में खिलने वाले हैं। अपने साथी के प्रती खुले और इमानदार रहें। अपनी आवश्चक्ताओं और अपनी इच्छाओं पर चर्चा करें। यात्रा करनाह जिस देश में आपको जाना चाहिए वह फ्रांस है। यह बहुत मजेदार सांसिक कार्य होने वाला है। तुला आने वाले कल का राशिफल निजी कभी कभी तुला राशी वाले अपने प्यार का इजहार नहीं करते क्योंकि उन्हें लगता है कि इसे चुपचाप समझा जाना चाहिए, लेकिन आज आपको एहसास होगा कि प्यार की अत्यधिक अभिव्यक्ती दूसरों पर अधिक विस्त्रित, व्रिष्चिक आने वाले कल का राशिफल निजी आज विवेक से काम लेने की सलाह दी जाती है, किसी भी तरह के रिष्टे में पहले न जाएं, सभी तथ्य प्राप्त करें और फिर कार्य करें, ऐसे नए व्यक्तियों से मिलते समय सावधान रहें जो आने वाले कल का राशिफल निजी बच्चे आज आपके साथी के साथ बात्चीत में शामिल हो सकते हैं, हो सकता है कि वे पहली बार आपके साथ हो या परिवार का विस्तार हो, यदि आप दादा-दादी हैं, तो आप पोते-पोतियों के रहने को लेकर उचसाहित हो सकते है यात्रा करना है ग्रामेन इलाकों की यात्रा करने का बहुत अच्छा समय है भाग्या पारिवारिक रिष्टों में सुधार के मामले में अधिक विस्तृत मकर आने वाले कल का राशिफल निजियर शुक्र आज सचमुच अपना जादू चला रहा है कुछ अंतरंग समय एक साथ बिताएं और इसे मजेदार बनाएं एकल राशी वाले साहसी धनू राशी वालों की संगती का आनंद लेते हैं यात्रा करना है उन वेबसाइटों पर साइन अप करें जो आपको बताती हैं की वास्तव में सस्ते टिकट कब उपलब्ध हैं कुम्भ आने वाले कल का राशिफल निजीत आप इस समय बहुत इमानदार हैं आप भावनाओं पर परदा नहीं डाल सकते हैं और आप ऐसा करना भी नहीं चाहते हैं आप इसे वैसे ही कहना चाहते हैं जैसे यह है और यह वास्तव में लंबे समय में रिष्टों में मदद करता है भले ही यह कहीं से भी आता हो और अलपावधी में थोड़ा चौकाने वाला हो यात्रा करना हा आनंद के लिए अकेले यात्रा को प्राथम अधिक विस्त्रित मीन आने वाले कल का राशिफल निजीक मीन राशी वाले खुद को ब्रेक आपके बारे में सोच सकते हैं यदि आप लंबे समय से खुश नहीं है तो अब समया गया है कि आप बातचीत करें यात्रा करना हा आपके घुमने के लिए आदर्ष स्थान अर्जेंटी ना होगा आपको वहाँ एक यादगार अनुभव होगा यह निश्चित है भाग्या आज आपका भाग्यशाली अंक बहत्तर 91 और 30 रहने वाला है